नमस्कार, मैं tarun verma और मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। Porn Addiction को कैसे दूर करें और पॉर्न में हमारा दिमाग कैसे काम करता है, इस टॉपिक पर मैं एक सीरीज़ शुरू करने जा रहा हूँ जिसका ये पहला पार्ट है। अगर आप Porn Addiction से सफ़र कर रहे हैं, काफ़ी समय से पॉर्न वीडियोस देखने की आदत है और इस आदत को छुड़ा नहीं पा रहे हैं, बहुत सारे तरीके लगाकर भी पॉर्न से पूरी तरह से मुक्ति नहीं ले पाए हैं, तो ये वीडियो सीरीज़ आपको सुननी चाहिए। ये वीडियो सीरीज़ ऑडियो फॉर्मेट में होंगी और इसमें कुछ विजुअलाइजेशंस भी होंगी, जिससे कि मैं आपको समझाऊंगा कि पॉर्न में Brain कैसे काम करता है। एक बार जब हम ये समझ जाएं कि पॉर्न हमारे दिमाग को किस तरह से इफ़ेक्ट करता है, किस तरह से उस पर असर डालता है, तो आप Porn Addiction को दूर करने का भी रास्ता ढूंढ लेते हैं। जब हम ये समझेंगे कि ये बीमारी या ये जो कंडीशन है ये किस वजह से है, तो ये भी समझ जाएंगे कि इसको दूर कैसे करना है। और ऐसे में बहुत ज़रूरी है ये समझना कि पॉर्न हमारे दिमाग की केमिस्ट्री को कैसे चेंज कर देता है। तो इसलिए ये जो वीडियो सीरीज़ है ये आपको एजुकेट करेगी पॉर्न के बारे में, पॉर्न में हमारा दिमाग कैसे काम करता है इस बारे में आपको एजुकेशन मिलेगी, और साथ ही उसी नॉलेज और इन्फॉर्मेशन के बेसिस पर आपको मैं तरीके बताऊंगा कि कैसे पॉर्न की एडिक्शन को दूर किया जा सकता है। इसलिए ये सीरीज़ बहुत यूनिक है, बहुत ज़रूरी है आपके लिए सुनना। अगर आप बहुत समय से पॉर्न की आदत से परेशान हैं और पॉर्न देखने की आदत को छोड़ नहीं पा रहे हैं, बहुत सारे तरीके लगा लिए पर कोई भी तरीका काम नहीं किया, तो ऐसे में आपको ये पूरी सीरीज़ सुननी चाहिए। ध्यान से, धैर्य से, पेशेंस के साथ ये पूरी सीरीज़ सुनिएगा। ढंग से अगर इसको पूरा सुना, एंड तक सुना, तो आपको आपके सवालों के बहुत से जवाब मिल जाएंगे और जिनकी मदद से आपको Porn Addiction से छुटकारा पाने में बहुत मदद मिलेगी। तो आइए अब आगे इस सीरीज़ को शुरू करते हैं और मैं आपको Porn Addiction के बारे में कुछ जानकारी भी देता हूं और आपके दिमाग के बारे में कुछ ऐसे सीक्रेट्स और कुछ ऐसे बेसिक मैकेनिज्म्स समझाऊंगा जो कि आपको पॉर्न की आदत को दूर भगाने में मदद करेंगे। पिछले करीब 20-30 साल में बहुत सारे ऐसे Brain स्कैन पर बेस्ड स्टडीज़ पब्लिश हो चुकी हैं जिनमें कि इंटरनेट पॉर्न यूज़र्स के Brain को और उसकी फंक्शनिंग को देखा गया है। वैज्ञानिकों ने बहुत कुछ डिस्कवर कर लिया है कि कैसे पॉर्न के इफेक्ट हमारे Brain पर पड़ते हैं, और यही वजह रही कि मैं मोटिवेटेड हुआ इस वीडियो सीरीज़ को बनाने के लिए, क्योंकि जब मैं ये सारी स्टडीज़ पढ़ता हूँ और इन पर बेस्ड कुछ बुक्स पढ़ता हूँ तो मैं पाता हूँ कि बहुत कुछ साइंटिस्ट जान चुके हैं जिसके बारे में जनरल पब्लिक को नहीं पता होता।
और जब भी मैं काउंसलिंग में Porn Addiction को हटाने के तरीके समझाता हूँ तो सबसे पहले ज़रूरी होता है कि साइकोथेरेपी में थोड़ा समझाया जाए कि Porn Addiction हमारे दिमाग में काम कैसे करती है। इसीलिए मुझे ज़रूरी लगा कि क्यों ना इन सब रिसर्चेस से जो मैंने पढ़ा, जाना और जो मैं थेरेपी में भी टेक्निक लगाता हूँ और जो भी दूसरे न्यूरो साइंटिस्ट या साइकोलॉजिस्ट जो टेक्निक लगाते हैं, मुझे लगा क्यों ना उसके बारे में थोड़ा डिटेल में चर्चा की जाए और ढंग से, फुर्सत से डिटेल में इस बारे में मैं आपको और जनरल पब्लिक को इस बारे में इंफॉर्मेशन दूं। कई साल पहले मैंने नॉर्मन डॉइच की एक किताब पढ़ी थी, the Brain that changes itself, जिसमें उन्होंने न्यूरोप्लास्टिसिटी के कुछ सिद्धांत बताए थे और उसके बारे में जो डिस्कवरीज हुई हैं कि कैसे हमारा Brain जो है वो चेंज हो जाता है, कैसे हमारे एक्सपीरियंसेस, खासकर कि जो एडिक्टिव एक्सपीरियंसेस और बिहेवियर्स होते हैं, कैसे दिमाग को बदल देते हैं, इस बारे में उन्होंने विस्तार से चर्चा की थी। और अगर देखा जाए तो इंटरनेट पॉर्न यूज़ करने वाले लोगों का भी Brain चेंज हो जाता है जब वो बहुत लंबे समय से पॉर्न देख रहे होते हैं। तो एडिक्शन जो है, चाहे किसी भी तरह का एडिक्शन हो, वो एक तरह का पैथोलॉजिकल लर्निंग होता है। मतलब गलत तरीके से हम कुछ आदतें सीख लेते हैं। और उसी तरह पॉर्न की वजह से हमारे दिमाग में जो सेक्सुअल कंडीशनिंग होती है वो भी हमारे दिमाग को करीब करीब उसी तरह बदल देती है जैसे कि अल्कोहल या ड्रग का एडिक्शन। हालांकि Porn Addiction को एक एडिक्शन डिसऑर्डर के तौर पर डायग्नोस नहीं किया जाता, पर फिर भी इसे आम भाषा में एडिक्शन का नाम दे दिया जाता है, क्योंकि ये एक ऐसी आदत हो जाती है जिसे कि कह देते हैं कि एक लत पड़ गई है जिससे कि एक व्यक्ति पीछा नहीं छुड़ा पा रहा। जैसे कि कोई अल्कोहल या ड्रग से अपना पीछा नहीं छुड़ा पाता, तो इसलिए इसको एडिक्शन बोल दिया जाता है। काफ़ी सारे रिसर्चर्स ने और डॉक्टर्स ने, थेरेपिस्ट ने ऐसा पाया है कि ये जो पॉर्न यूज़र्स होते हैं, जिनको कि बहुत सीवियर सिम्टम्स थे Porn Addiction के, उनको जब ये इन्फॉर्मेशन बताई गई न्यूरोप्लास्टिसिटी के बारे में, तो उनको इससे काफ़ी सुकून मिला और इस पर बेस्ड जो टेक्निक्स बताई गई उससे उनको पॉर्न की वजह से होने वाली जो एडिक्शन थी या जो उससे आने वाले कुछ सेक्सुअल डिसफंक्शन थे उनको रिजॉल्व करने में मदद मिली। पॉर्न की वजह से बहुत से लोगों में सेक्सुअल डिसफंक्शंस डेवलप हो जाते हैं, जिस वजह से उनका जो सेक्सुअल टेस्ट है वो बदल जाता है, उनके सेक्सुअल प्रेफरेंसेस बदल जाते हैं और किसी न किसी तरह से वो एडिक्ट की तरह बिहेव करने लगते हैं। कुछ कुछ सिम्टम्स एडिक्शन वाले भी उनमें डेवलप हो जाते हैं। अगर हम कहें कि पॉर्न एक एडिक्शन की तरह है, तो इसका मतलब ये हुआ कि एक पर्सन को बहुत मुश्किल होता है पॉर्न को छोड़ पाना, बावजूद इसके कि वो देख रहे हैं कि उसके बहुत नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज आ रहे हैं, मतलब बहुत नकारात्मक परिणाम आ रहे हैं, कुछ विड्रॉल सिम्टम्स भी आ रहे हैं और साथ ही डिस्ट्रेस इतना ज़्यादा आ रहा है कि हर बार जैसे जैसे वो आगे बढ़ते जाते हैं अपने एडिक्शन में, वैसे वैसे उनको और ज़्यादा पॉर्न देखने की नीड आती है।
क्योंकि उनके अंदर एक टॉलरेंस डेवलप हो जाती है। पहले जहां एक या दो वीडियोस देखकर सुकून मिलता था, अब दो या दो से ज़्यादा, पाँच, सात, दस, कई सारी वीडियोस देखकर वही अराउजल होता है। तो एक तरह का टॉलरेंस डेवलप हो जाता है, जैसा कि एडिक्शन में भी डेवलप होता है। अपने काउंसलिंग एक्सपीरियंस में मैं अक्सर अपने पेशेंट्स को, या जिसे कहें कि क्लाइंट्स को, मैं इन स्टडीज़ के बारे में अक्सर बताता हूँ और अपने यूट्यूब चैनल पर भी मैं अक्सर कुछ ना कुछ साइकोलॉजिकल स्टडीज़ डिस्कस करता रहता हूँ, जिसमें कि ऐसा कंफर्म किया जाता है कि कैसे हमारा Brain चेंज हो जाता है एडिक्शन के इम्पैक्ट में और पॉर्न के इम्पैक्ट में। और ये जो Brain चेंजेस हैं ये केवल ड्रग, अल्कोहल या Porn Addiction में नहीं देखे जाते सिर्फ, ये गैम्बलिंग के एडिक्शन में भी देखे जाते हैं, फूड एडिक्ट्स जो होते हैं उनके मामले में भी देखे जाते हैं, और सोशल मीडिया या इंटरनेट एडिक्शन जो है उसमें भी देखे जाते हैं ये सिमिलर Brain चेंजेस। हालांकि ये सारे जो हैं ये एडिक्शन के फॉर्म्स नहीं है, मतलब इनको डायग्नोज नहीं किया जाता। फूड एडिक्शन, ईटिंग एडिक्शन या इंटरनेट एडिक्शन ऐसा कुछ डायग्नोसिस नहीं दिया जाता, पर फिर भी इन्हें आम भाषा में एडिक्शन के तौर पर बोल दिया जाता है, जैसे कि Porn Addiction को भी एडिक्शन बोल दिया जाता है। मतलब हम यहाँ क्या देख रहे हैं कि Brain के अंदर कुछ सिमिलर चेंजेस आ रहे हैं। तो चाहे बार-बार इंस्टाग्राम या यूट्यूब चलाने से, या बार-बार सट्टा खेलने से, या बहुत सारा पैसा मार्केट में लगाने से, अगर हमारे Brain में भी वैसे ही चेंजेस आ रहे हैं जैसे कि ड्रग या अल्कोहल एडिक्शन में आते हैं, तो हम कह सकते हैं कि ये सब भी कहीं ना कहीं एडिक्शन के ही फॉर्म्स हैं। इनफैक्ट पॉर्न देखना या बहुत ज़्यादा मास्टरबेट करना या बहुत ज़्यादा यूट्यूब या इंस्टाग्राम के रील्स देखना, शॉर्ट्स देखना, ये सब Brain को कहीं ना कहीं बदलते ज़रूर हैं। और ये जो Brain चेंजेस आते हैं ये धीरे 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 काफ़ी मजबूत हो जाते हैं, जिसे कि कहा जाता है कि अब हमारा Brain चेंज हो रहा है, मतलब न्यूरोप्लास्टिसिटी हो रही है, और इस वजह से इस आदत को, इस लत को छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। वैसे तो रिसर्चेज में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, बहुत सारी इंसाइट्स रिसर्चेज के थ्रू ही मिलती है, पर फिर भी रिसर्च कई बार सारे आइडियाज़ और एक्सपीरियंसेस को कवर नहीं कर पाते, क्योंकि रिसर्चेज बहुत स्लो होती हैं। रिसर्च लिटरेचर बहुत धीरे-धीरे ग्रो करता है। कौन से वैज्ञानिकों के दिमाग में कौन से आइडियाज़ आए, फिर उस पर रिसर्च हुआ, रिसर्च होने में भी कई महीने कई साल लग गए। तो ऐसे में कई सारे आइडियाज़ होते हैं जो कि पब्लिश होने में, उन पर रिसर्च होने में कई साल लग जाते हैं। तो ऐसे में जो लोगों के जो क्लिनिकल एक्सपीरियंस में जो एक्सपीरियंसेस हैं वो काफ़ी इंसाइट दे देते हैं एक थेरेपिस्ट को। तो लोग जब मुझे बताते हैं कि वो किस तरह से पॉर्न देखते हैं, कैसे एक्सपीरियंस करते हैं, किस तरह से उनकी लाइफ डिस्ट्रेस में आ गई है, तो उससे भी बहुत सारे इंसाइट्स आते हैं जो कि मुझे मदद करते हैं कि कैसे मैं लोगों की काउंसलिंग और थेरेपी करूं।
इस पूरी वीडियो सीरीज़ को बनाने में मैंने करीब 45 से 50 अलग अलग न्यूरोलॉजिकल और न्यूरोसाइंटिफिक स्टडीज़ पढ़ी हैं, 15 से 20 रिव्यू आर्टिकल्स पढ़े हैं। मतलब रिव्यू आर्टिकल्स वो होते हैं जिनमें अलग अलग रिसर्चेस का निचोड़ होता है, और ये सभी रिसर्च आर्टिकल दुनिया के टॉप न्यूरोसाइंटिस्ट ने लिखे थे। कर कुरा के करीब 12-15 ऐसी स्टडीज़ रही हैं जिनमें पॉर्न को बिल्कुल एडिक्शन के तौर पर जस्टिफाई किया गया है। कुछ इस तरह से दिखाया गया है कि जैसे पॉर्न के अंदर वही सब हो रहा है जैसे कि अल्कोहल या ड्रग एडिक्शन में होता है। ऐसे भी काफ़ी सारे स्टडीज़ हुई हैं जिनमें रिसर्चर्स ने बिल्कुल एडिक्शन के मॉडल पर पॉर्न को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है और बताया है कि कैसे बहुत सारे लोग जो हैं वो पूरी तरह से पॉर्न एडिक्ट हो जाते हैं, क्योंकि उसमें टॉलरेंस भी डेवलप होती है, विड्रॉल सिम्टम्स भी आते हैं और क्रेविंग भी बहुत ज़्यादा होती है पॉर्न देखने की। ऐसे भी लोग काफ़ी सारे देखे जाते हैं क्लिनिकल एक्सपीरियंस में। इसी के साथ पॉर्न की वजह से होने वाले सेक्सुअल प्रॉब्लम्स और सेक्सुअल डिसफंक्शंस, इस पर भी मैंने करीब 25 से 30 अलग-अलग रिसर्चेस पढ़ी, जिसमें कि पॉर्न को या Porn Addiction को सेक्सुअल प्रॉब्लम से कनेक्ट करके देखा गया था। और उनमें उन्होंने बताया था रिसर्चर्स ने कि कैसे Porn Addiction की वजह से लोगों में रियल सेक्स के प्रति जो अराउजल होना चाहिए, जो एक्साइटमेंट आनी चाहिए, वो बहुत कम हो जाती है। इस बारे में भी काफ़ी सारे रिसर्च पब्लिश हो चुके हैं पिछले कुछ करीब 10 सालों में। इनफैक्ट कई सारे रिसर्च तो ये भी बताते हैं कि जब पॉर्न का यूज़ लोगों का कम हो जाता है या करीब करीब बिल्कुल ख़त्म हो जाता है तो उनके ये सेक्सुअल डिसफंक्शन चले जाते हैं। मतलब उनको सेक्सुअल अराउजल भी होने लगता है, डिज़ायर भी उनकी बढ़ जाती है और इरेक्शन रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी उनकी करीब करीब दूर हो जाती हैं। तो इससे बहुत बड़ा एक कॉजल लिंक भी पता चलता है कि कैसे उनकी जो सेक्सुअल प्रॉब्लम्स थी वो किसी और वजह से ना होकर पॉर्न की वजह से थी, तभी पॉर्न यूज़ हटने की वजह से उनकी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स भी चली गई। 75 से भी ज़्यादा स्टडीज़ इस टाइम ऐसी हो चुकी हैं जो कि पॉर्न यूज़ को रिलेशनशिप डिससेटिस्फैक्शन से लिंक करती हैं। In fact sexual intimacy, sexual desire का कम हो जाना, ये भी बहुत ज़्यादा पॉर्न यूज़ से एसोसिएटेड पाया गया है। और इसी के साथ करीब 45 से 50 स्टडीज़ ऐसी हो चुकी हैं जिसमें कि पॉर्न के यूज़ को या उसके अब्यूज़ को दूसरे कुछ मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स के साथ लिंक करके देखा गया है। इनफैक्ट कॉग्निटिव फंक्शन मतलब thinking, memory, judgement, decision making, concentration, इनका भी लिंक देखा गया है एक्सेसिव पॉर्न यूज़ से। मतलब मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स का होना, कॉग्निटिव डिसफंक्शन का होना, मतलब कॉग्निटिव प्रॉब्लम्स या थिंकिंग प्रॉब्लम्स का होना, ये सब एसोसिएटेड है ज़्यादा पॉर्न यूज़ से।
अगर इंटरनेट पर जाएं या ये कहें कि सोशल मीडिया पर जाएं तो बहुत सारे ऐसे फोरम्स हैं, ऐसे सेल्फ हेल्प या सपोर्ट ग्रुप्स हैं जिसमें कि पॉर्न की रिकवरी के लिए बहुत से लोग जुड़े हैं और उस पर देख के तो लगता है कि जैसे इंटरनेट पॉर्न जो है वो इतना बड़ा कल्प्रिट है जिसकी वजह से लोग बहुत सारी प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं। हाँ, पर इसमें कुछ दुविधाएं ये भी हैं, डॉक्टरों और साइंटिस्ट को इसमें एक ये भी प्रॉब्लम दिखाई देती है कि अक्सर इनमें से बहुत से लोग पहले से ही कुछ मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम से डील कर रहे थे और Porn Addiction जो है वो किसी न किसी मेंटल हेल्थ इशू की वजह से डेवलप हो जाती है, ऐसा भी देखने में आता है। तो ये नहीं कह सकते कि Porn Addiction की वजह से ही लोगों में मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स या सेक्सुअल प्रॉब्लम्स आती हैं। इसलिए कहेंगे कि बहुत सारा रिसर्च अभी इस एरिया में होना बाकी है। कोई भी टॉपिक हो उस पर जब रिसर्च होता है तो थोड़ा मिक्स्ड एविडेंस अवेलेबल हो ही जाता है। तो कुछ स्टडीज़ कहती हैं कि पॉर्न की वजह से ज़्यादातर प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो वहीं कुछ स्टडीज़ कहती हैं कि जिन लोगों में पहले से ही कुछ मेंटल हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं उन्हीं में Porn Addiction ज़्यादा देखा जाता है। मेंटल डिसऑर्डर्स को डायग्नोस करने वाले जो दो मैनुअल हैं, एक अमेरिका का मैनुअल है जिसे डीएसएम कहते हैं और एक WHO का मैनुअल है जिसे आईसीडी कहते हैं। इन दोनों में भी अभी तक Porn Addiction को जगह नहीं मिली है और इनके लेटेस्ट एडिशन में भी डीएसएम का पांचवा वर्जन और आईसीडी का ग्यारहवां वर्जन, इनमें भी अभी तक Porn Addiction को एक डायग्नोस्टिक कैटेगरी के तौर पर इंक्लूड नहीं किया गया है। एक तो इसका बड़ा रीज़न ये है कि Porn Addiction अपने में पूरा एक एडिक्शन का फॉर्म नहीं है। मतलब एक तरफ तो ये कहा कि हाँ बहुत सारे एडिक्शन वाले चेंजेस दिखाई देते हैं पॉर्न एडिक्ट्स में, पर वहीं जब रिसर्चर्स बहुत सारा डिबेट करते हैं, बहुत सारा रिसर्च करते हैं, तो वो ऐसा पाते हैं कि नहीं, इसे पूरी तरह से तो एडिक्शन नहीं कहा जा सकता। तो एक तरफ तो पॉर्न को पूरी तरह से एडिक्शन का दर्जा नहीं मिल पा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ पॉर्न पर रिसर्च उतनी भी नहीं है जितना कि अल्कोहल या ड्रग एडिक्शन के मामले में होती है। इसलिए रिसर्च की कमी की वजह से भी Porn Addiction को अभी पूरी तरह से एक डायग्नोस्टिक कैटेगरी के तौर पे या एंटिटी के तौर पर रिकग्निशन नहीं मिल पाया है। हालांकि एक कैटेगरी है जिसे बोला जाता है कंपल्सिव सेक्सुअल बिहेवियर डिसऑर्डर, उसके तौर पर कई बार Porn Addiction या मास्टरबेशन एडिक्शन को रिकॉग्नाइज कर लिया जाता है, पर कंपल्सिव सेक्सुअल बिहेवियर डिसऑर्डर में ये जो दोनों Porn Addiction, masturbation addiction या सेक्स एडिक्शन वाले जो बिहेवियर्स हैं ये इंक्लूडेड नहीं होते। यूट्यूब पर और इंटरनेट पर कई जगह कंपल्सिव सेक्सुअल बिहेवियर डिसऑर्डर के तौर पर Porn Addiction को देखा जाता है, पर ऐसा सच नहीं है। Porn Addiction इस कंपल्सिव सेक्सुअल बिहेवियर डिसऑर्डर के अंदर नहीं आता।
इसीलिए अब डायग्नोसिस का वेट करें कि कब आईसीडी इसको इंक्लूड करेगा या कब डीएसएम इंक्लूड करेगा, इसके इंतज़ार में अगर बैठे रहे तो हम इसको एक वैलिड एंटिटी के तौर पर अगर रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे तो इसका इलाज और इसके इंटरवेंशन ठीक तरह से नहीं मिल पाएंगे और ऐसे में बहुत सारे लोग सफ़र करते रहेंगे। इसलिए ज़रूरी है कि हम इसे आम भाषा में रोज़मर्रा की लाइफ में एडिक्शन के तौर पर देखें, चाहे इसे कंपल्सिव बिहेवियर बोलें या चाहे इसे एडिक्टिव बिहेवियर बोलें, किसी भी तरह हम इसको बोलें, पर इसमें इलाज ज़रूरी है, लोगों को हेल्प करना ज़रूरी है और कुछ ऐसा किया जाना ज़रूरी है जिससे कि लोगों को इस डिस्ट्रेसिंग एक्सपीरियंस से बाहर निकाला जाए। तो रिसर्च होती रहेगी, देखते रहेंगे कि कब क्या रिसर्च आ रहा है, 10 साल 20 साल और लग जाएंगे शायद जब ये पूरी तरह से एक वैलिड डायग्नोस्टिक डिसऑर्डर के तौर पर पहचाना जाए, क्योंकि Porn Addiction जो है वो अभी एक रिसेंट फिनोमिना है। 10-15 साल से ही इसमें ज़्यादा तेज़ी आई है। इससे पहले तो ये एक डिसऑर्डर के तौर पर एग्जिस्ट करता भी नहीं था क्योंकि पॉर्न ही नहीं होता था इतना। 1990 के दशक में ना के बराबर पॉर्न जैसा कुछ होता था, ब्लू फिल्म्स होती थी पर उसका एडिक्शन आमतौर पर देखने में नहीं आता था। पर जब से इतना फ्री इंटरनेट अवेलेबल हो गया है, इतना फ्री पॉर्न साइट्स अवेलेबल हो गई हैं, तो लोगों में पॉर्न का एडिक्शन देखने में आने लगा है। इंडिया में तो इसका डेटा नहीं मिलता, पर क्योंकि इंडिया में कुछ अच्छे खासे रिसर्च नहीं होते, छोटे-छोटे सैंपल पर रिसर्च होते हैं, जबकि इंडिया पॉर्न का सबसे बड़ा कंज्यूमर मार्केट है। पर दूसरे कुछ विकसित देशों में जो रिसर्च हुए हैं वो ये बताते हैं कि जैसे ऑस्ट्रेलिया में एक रिसर्च हुआ जिसमें बताया कि यंग लोगों में, मतलब यूथ है जो कि 18, 20, 22 साल की उम्र तक का यूथ होता है, उसमें पॉर्न की वजह से बहुत सारे सेक्सुअली रिस्की बिहेवियर्स का रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। एक स्टडी में बताया गया कि 15 से 29 साल की उम्र का जो यूथ था उसमें लड़कों में सभी ने 100% जो भी लड़के थे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था रिसर्च में, उन्होंने पॉर्न देखा था। जबकि ऑस्ट्रेलिया का अगर ये डेटा लें तो उस सैंपल में 82% महिलाओं ने, मतलब लड़कियों ने भी पॉर्न देखा हुआ था। और रिसर्चर्स बताते हैं कि धीरे-धीरे जो पॉर्न देखने की जो सबसे लोअर एज है, जब पहली बार लोग पॉर्न देखते हैं, वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है। इस ऑस्ट्रेलियन स्टडी में पाया गया कि 69% मतलब 69% मेल्स और 23% फीमेल्स, 23% लड़कियां, उन्होंने अपना पहला पॉर्न 13 साल की उम्र से भी कम उम्र में देखा था। बहुत सारे डेवलप्ड कंट्रीज़ में, विकसित देशों में अभी बहुत अच्छा रिसर्च पॉर्न के ऊपर हो रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स में तो कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जिनमें रेजोल्यूशन पास कर दिया गया है कि इंटरनेट पॉर्न को एक पब्लिक हेल्थ क्राइसिस के तौर पर डिक्लेयर किया जाए, ऐसे देखा जाए, और वो चाहते हैं कि इस पर और एक्शन लिया जाए, इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस फैलाई जाए, ज़्यादा से ज़्यादा क्लिनिक खोले जाएं, इंटरवेंशन प्रोग्राम्स चलाए जाएं कि कैसे लोगों को इससे बाहर निकाला जाए। इस पर काफ़ी एक्टिवली वर्क हो रहा है।
तो ऐसा उम्मीद है कि आने वाले टाइम में और ज़्यादा इस पर चर्चा होगी, और ज़्यादा इस पर अवेयरनेस आएगी और चांस है कि शायद इंडिया में भी इस पर कोई एक्शन ले लिया जाए। हालांकि इंडिया अभी इस मामले में बहुत दूर दिखाई देता है और लगता है कि इससे पहले कि इंडिया में इस तरह का कोई बड़े लेवल पर, सरकारी लेवल पर कोई डिसीज़न लिया जाए, तब तक बहुत सारे लोग इससे ऑलरेडी सफ़र कर चुके होंगे। और ये एक ऐसी प्रॉब्लम भी है जिससे लोग आइसोलेशन में, अकेले में सफ़र करते हैं, ज़्यादा किसी से डिस्कस भी नहीं कर पाते, बात भी नहीं कर पाते, बस सुबह शाम मोबाइल पर, इंटरनेट पर लगे रहते हैं और इंटरनेट पॉर्न देखते रहते हैं। तो ऐसे में जो सफरिंग है ये बहुत ही निजी, बहुत ही पर्सनल हो जाती है और एक पर्सन जो है वो सही तरह से हेल्प भी नहीं ले पाता। ऐसे बहुत सारे एक्सपर्ट्स भी मौजूद नहीं हैं जो कि केवल Porn Addiction के रिकवरी में हेल्प कर पाएँ। कुछ ऐसे स्पेशलिस्ट शायद हो सकता है कि फ्यूचर में इंडिया में देखने में आएँ, पर इसको लेकर अभी बहुत सा स्टिग्मा है। सेक्सुअल डिसफंक्शंस को लेकर तो फिर भी कई हस्बैंड वाइफ्स या पार्टनर्स या लोग आपस में बात कर लेते हैं, पर Porn Addiction को लेकर आज भी बहुत सारा स्टिग्मा मौजूद है। और क्योंकि ये बड़ा रिसेंट फिनोमिना है, 10-15 साल में ही ज़्यादा देखने में आया है और धीरे-धीरे इससे अलग-अलग एज ग्रुप के लोग भी अफेक्ट हो रहे हैं। ये कहना गलत नहीं होगा कि ये केवल एक टीनेज या एक यूथ की प्रॉब्लम नहीं रह गई है, ये अब बड़ी उम्र के लोगों में भी देखने में आ रहा है। इसलिए हो सकता है कि आने वाले सालों में बहुत सारे लोग इससे सफ़र करें, बहुत सारे लोगों के लिए ये एक बहुत बड़ी समस्या बन जाए, दुविधा बन जाए और इससे निकलना लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो जाए। इसलिए ज़रूरी है कि हम Porn Addiction को समझें, जानें और इससे बाहर निकलने के सही तरीके समझें। और इसी दिशा में, इसी डायरेक्शन में मेरा ये एफर्ट है कि मैं इस वीडियो सीरीज़ की मदद से आपको सही तरह की एजुकेशन दे पाऊँ, इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ और उसकी मदद से आपको सही तरीके बता पाऊँ कि कैसे Porn Addiction से बाहर आया जा सकता है। इसलिए ये जो सीरीज़ होगी थोड़ी डिटेल में होगी, इसलिए ध्यान से सुनना, ध्यान से समझना, पेशेंस के साथ पूरा वीडियो सीरीज़ सुनना, ताकि हर चीज़ समझ में आ जाए, दिमाग में बैठ जाए और आप एक सही जजमेंट, सही डिसीजन ले पाएँ Porn Addiction से बाहर आने के लिए। ये पहला पार्ट मैं यहीं समाप्त करता हूँ। अगले वीडियो में आगे कुछ और डिस्कस करेंगे। वीडियो को दूसरे लोगों के साथ शेयर कर लेना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।